तो फाइनली दोस्तों मैं फिर से आ गया एक नए वीडियो के साथ। मेरा नाम Ziya Barelvi और आप देख रहे हैं India Fantasy World YouTube channel. तो एक बार फिर से आप सभी का आपके favourite channel India Fantasy World में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बीबीएल यानी बिग बैश का पच्चीसवां टी ट्वेंटी मैच, जो कि कल Brisbane Heat और सिडनी सिक्सर के बीच में अब ब्रिस्बेन क्रिकेट स्टेडियम ऑस्ट्रेलिया के अंदर खेला जाने वाला है। उसको लेकर सिलसिलेवार तरीके से बात करने वाले हैं कि कैसे आप किस कंडीशन में खिलाड़ियों को कैसे कंसिडर करेंगे, कैसे कैप्टन वाइस कैप्टन का चुनाव करेंगे और कैसे कॉम्बिनेशन वाइज टीम को क्रिएट करेंगे, इन सारी बातों पे सिलसिलेवार तरीके से बात करने वाले हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में भी मैंने गिववे का सवाल रखा हुआ है, तो सवाल बड़ा ही आसान में आगे पूछने वाला हूं, तो बने रहे हमारे साथ, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अदरवाइज बहुत कुछ मिस कर देंगे। आगे दोस्तों प्लेयर वाइज एनालिसिस के साथ साथ परसेंटेज वाइज खिलाड़ियों का सिलेक्शन, सीबीसी का right contender, trump card player, ये सारी चीजें बताने वाले हैं। तो इससे पहले कि आगे बढ़ूं, जल्दी से कर दे वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और पुराने हैं तो बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लें। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे Telegram channel India Fantasy World को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी टॉप पे पिन किया हुआ है, जहां आप बड़े आसानी से Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। तो जाइए फटाफट से Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं ब्रिस्बेन क्रिकेट स्टेडियम के पिच बिहेवियर के बारे में। तो मैं आपको बता दूं ये पिच बैलेंस रहने वाला है, मतलब कि थोड़ा सा बैलेंस तो है लेकिन थोड़ा सा बैट्समैन को थोड़ा सा सपोर्ट ज़्यादा होगा, ठीक है ना। उसके बाद बात करें इस ग्राउंड के पिछले रिकॉर्ड्स की, तो यहां पर टोटल इक्यावन मैचेस खेले जा चुके हैं, जिनमें फर्स्ट बैटिंग करने वाले ने 24 मैचेस को विन किया, वहीं सेकंड बैटिंग करने वाले ने 26 मैचेस को विन किया और एक मैच टाई हो गया था। बात करें फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर की तो एक सौ पैंसठ का है। वहीं हाई स्कोर की बात करें इस ग्राउंड पे तो दो सौ नौ रन तीन विकेट के नुकसान पे Brisbane Heat ने बनाया था। वहीं लो स्कोर की बात करें तो Brisbane Heat ने ही लो स्कोर भी बनाया था, जो है नब्बे पे दस विकेट, मतलब कि नब्बे रन बना करके दस विकेट खो दिए थे। तो, तो यहाँ पे हाईएस्ट रन का रिकॉर्ड भी Brisbane Heat ने ही किया है और लो स्कोर का रिकॉर्ड भी Brisbane Heat ने ही किया है। बात करें दोनों टीमों के Head to Head रिकॉर्ड्स की, दो पिछले दस मैचों की बात करें तो पिछले दस मैचों में सिडनी सिक्सर ने आठ मैचेस को विन किया, वहीं Brisbane Heat ने दो मैचेस को विन किया। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको ये देखने को मिल जाएगा कि सिडनी सिक्सर का पलड़ा Brisbane Heat के ऊपर बहुत ही ज़्यादा भारी है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए ही कल के मैच में आपको टीम क्रिएट करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों ये देख सकते हो मैंने एक स्ट्रक्चर दिया हुआ है टू थ्री टू फोर का। मुझे ऐसा लगता है कि यही स्ट्रक्चर कल के मैच में ड्रीम टीम पे दिखने वाला है। तो, तो आज हम इसी स्ट्रक्चर पे स्ट्रेटजी वाइज बात करने वाले हैं। हमारा जो स्ट्रेटजी आज का होने वाला है वो पांच सेफ प्लेयर और तीन रिस्की प्लेयर और तीन एवरेज प्लेयर, इसी स्ट्रेटजी पे हम अलग अलग तरीके से कॉम्बिनेशन लगाकर आपको बताने वाले हैं। जीएल के लिए और Small League के लिए भी मैं आज आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को बिल्कुल भी छोड़ के मत जाना। आगे ट्रम्प कार्ड प्लेयर और सीबीसी का राइट कंटेनर और गिवे का सवाल भी पूछने वाला हूं।
सबसे पहले दोस्तों बात कर लें अब Brisbane Heat के प्लेइंग इलेवन की, तो कुछ ऐसा प्लेइंग इलेवन रहने वाला है। वही दोस्तों बात करें सिडनी सिक्सर के प्लेइंग इलेवन की, तो कुछ ऐसा रहने वाला है। इन दोनों टीमों के बीच अगर कुछ भी बदलाव हुआ तो वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करूंगा, तो टेलीग्राम को पक्का से ज्वाइन कर लेना। दोस्तों अगर अभी तक आप लॉस में जा रहे हो, डेली लॉस में जा रहे हो, आप अपने लॉस को रिकवर नहीं कर पा रहे हो, तो आपके लिए best of the best application है बल्लेबाजी। ये वो एप्लीकेशन है जो बहुत ट्रस्टेड, यूनिक और प्रॉफिटेबल एप्लीकेशन है और जहीर खान इसका ब्रांड एम्बेसडर भी है, ये आप जान लें, तो ट्रस्टेड तो होना ही है। बात करें दोस्तों यहाँ पे कंपटीशन बहुत ही कम है, इसलिए आपके जीतने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं, चाहे वो Grand League हो या फिर Small League. आप यहां दोनों में अच्छे अमाउंट्स को डेली विन कर सकते हो। तो अगर अभी तक आपने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी टॉप पे पिन किया हुआ है, जहां आप बड़े आसानी से डाउनलोड कर, साइन अप कर और ज़्यादा से ज़्यादा डिपॉजिट करके खेलना स्टार्ट कर सकते हैं। तो जाइए फटाफट से डाउनलोड कर लीजिए। चलिए दोस्तों देख लेते हैं आ, किस किस खिलाड़ी को हमने कंसिडर किया हुआ। तो पहले से मैंने पाँच सेफ प्लेयर और तीन एवरेज प्लेयर को ऑलरेडी कंसिडर किया हुआ है, मतलब कि इस पैटर्न पे। तो देख लेते हैं कौन कौन है, ठीक है ना। तो सबसे पहले जोस फिलिप को हमने, जे फिलिप को हमने कंसिडर किया हुआ है, जो सिडनी सिक्सर के प्लेइंग इलेवन में ओपनिंग करता हुआ दिख जाएगा। पिछले मैच की बात करें तो चार बॉलों में दो रन का स्कोर किया, राइट हैंड बैट्समैन अठासी अठासी परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, तो आपके लिए एक अच्छा पिक साबित हो सकता है। अब दूसरे से प्लेयर की बात करें तो सी मुनरो को हमने कंसिडर किया हुआ है। सी मुनरो Brisbane Heat के प्लेइंग इलेवन में ओपनिंग करता हुआ दिख जाएगा। पिछले मैच की बात करें तो तिरपन बॉलों में अंठानवे रन का एक शानदार पारी खेला था, तो उम्मीद है कि इस मैच में भी आपको अच्छे पॉइंट्स लेकर देगा, ठीक है ना। तो हमने यहाँ पे एज ए से प्लेयर सी मुनरो को कंसिडर कर लिया हुआ है। दूसरे से प्लेयर की बात करें तो जे वाइन्स, जो वन डाउन पे सिडनी सिक्सर के प्लेइंग में खेलता हुआ दिख जाएगा, हमने यहाँ पे जे वाइन्स को कंसिडर किया हुआ है, ठीक है ना। जे वाइन्स के परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले मैच में इकतीस बॉलों में आ, उनतालीस रन का स्कोर किया, राइट हैंड बैट्समैन है, उन्यासी परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, तो आपके लिए एक अच्छा पिक साबित हो सकता है। उस, उसके बाद चौथे से प्लेयर की बात करें तो हमने एम नेसर को कंसिडर किया हुआ है, जो Brisbane Heat के ऑलराउंडर सेक्शन में सातवें नंबर पर खेलता हुआ दिख जाएगा। पिछले मैच में सात बॉलों में सात रन का स्कोर किया, चार ओवर करते हुए एक विकेट लिया, लेकिन इस मैच में आपको अच्छे पॉइंट्स देने वाला है। उसके बाद पांचवें से प्लेयर की बात करें तो एच केयर को हमने कंसिडर किया हुआ है, जो सिडनी सिक्सर के प्लेइंग में सातवें नंबर पे ऑलराउंडर सेक्शन में खेलता हुआ दिख जाएगा। पिछले मैच में चार ओवर करते हुए दो विकेट लिया, right hand batsman, left arm medium fast bowler, छियासी परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा पिक साबित हो सकता है। तो ये पांच से प्लेयर मैंने आपको बता दिया। अब तीन एवरेज प्लेयर की बात कर लें दोस्तों, तो वो तीन एवरेज प्लेयर कौन से हैं वो हम बात करने वाले हैं।
तो यहाँ पे तीनों एवरेज प्लेयर मैंने बॉलिंग सेक्शन से उठाया है। किस किस को उठाया हम देख लेते हैं। यहाँ पे एम कुहनेमन को हमने कंसिडर किया हुआ है, जो Brisbane Heat के बॉलिंग सेक्शन में खेलता हुआ दीजिएगा। पिछले मैच में एक ओवर करते हुए एक विकेट लिया, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर हमने क्या किया हुआ है, सिडनी सिक्सर से सी जॉर्डन को कंसिडर किया हुआ है as a average player. C Jordan के परफॉर्मेंस की बात करें, पिछले मैच में चार ओवर करते हुए दो विकेट्स लिया, राइट और फास्ट मीडियम बॉलर है, सत्तावन परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, तो आपके लिए एक अच्छा पिक साबित हो सकता है। उसके बाद हमने कंसिडर किया हुआ है अब सिडनी सिक्सर के प्लेइंग इलेवन से ही बॉलिंग सेक्शन से बी डोआरसिस, तो यहाँ पे देख सकते हो नौवें नंबर पे खेलता हुआ दिख जाएगा बॉलिंग सेक्शन में, ठीक है ना। Left arm medium fast bowler है, सत्तावन परसेंट लोग ही अपनी टीम में कंसिडर कर रहे हैं, तो आपके लिए एक मस्ट है पिक रहने वाला है, ठीक है ना। तो ये तीन एवरेज प्लेयर मैंने आपको बता दिया। अब ये फाइनली आप देख रहे हो ना, ये तीन स्पोर्ट खाली है। ये स्पोर्ट मैंने रिस्की प्लेयर के लिए रखा हुआ है, जो फाइनली आपको Grand League या Small League जीतने में मतलब हेल्प करेगा। तो वो कौन से खिलाड़ी है वो आपको देखना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। उससे पहले दोस्तों बल्लेबाजी एप्लीकेशन पे प्रिडिक्टर का एक बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन है, जहां पे आपको टीम बनाने की कोई झंझट ही नहीं है। अगर आप टीम नहीं बनाना चाहते हो तो आपके लिए best of the best way है आप प्रिडिक्टर पे खेलना। ये देख सकते हो प्रिडिक्टर पे यहाँ पे दोस्तों सिर्फ यस या नो करना होता है, सिर्फ यस या नो करना होता है, अपना ओपिनियन देना होता है। जैसे आज का सवाल है, सिडनी सिक्सर क्या छः ओवर में बयालीस रन या उससे अधिक बना पाएगी? तो अगर आपको लगता है कि हाँ बना पाएगी तो यस पे क्लिक करना है, अदरवाइज नो पे क्लिक कर देना है, बस इतना ही सा करना है। इसमें क्या है, आपको अपने हिसाब से आप ट्रेड कर सकते हो। एक ट्रेड के साथ हजारों ट्रेड आप खरीद सकते हो, सैकड़ों खरीद सकते हो, वो आपके पॉकेट के ऊपर है। तो ये आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन है, जहां पे आप बगैर टीम बनाए हुए यस या नो करके ढेर सारा पैसा डेली कमा सकते हो। उसके बाद यहां पे लीडर बोर्ड का ऑप्शन भी है, जहां एक हज़ार विनर्स में टॉप के थ्री विनर्स को दुबई घूमने का मौका मिलेगा। अगर आप भी दुबई घूमना चाहते हो तो आप क्या करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा डिपॉजिट करके प्रिडिक्टर पे खेलना स्टार्ट कर दो। अगर आप अच्छे से खेलते रहे ना तो, तो ज़रूर से आप दुबई को जाएंगे और कंपनी आपको दुबई भेजेगी। अगर आप चाहते हैं तो जाओ फटाफट से बल्लेबाजी एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, साइन अप करो और खेलना स्टार्ट करो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में टॉप पे पिन किया हुआ है। बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन है जहां पे ये सारे फीचर्स आपको मिलते हैं, तो जाइए फटाफट से डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं रिस्की प्लेयर की। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जे पैटर्न को लेके जाना है, विकेट कीपर सेक्शन में जे पैटर्न को लेके जाना है। Brisbane Heat के प्लेइंग इलेवन में और विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पे खेलता हुआ दिख जाएगा पांचवें नंबर पे। पिछले मैच में 11 बॉलों में 9 रन का स्कोर किया, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एज ए रिस्की प्लेयर आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है जे पैटर्न कल के मैच में। उसके बाद यहाँ पे बैटिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे हमें लेके जाना है दोस्तों as a risky player J Silk, J Silk.
जे सिल्क सिडनी सिक्सर के प्लेइंग में यहाँ पर पांचवें नंबर पे खेलता हुआ दिख जाएगा। पिछले मैच में 19 बॉलों में 15 रन का स्कोर किया, राइट हैंड बैट्समैन है, 33% लोग ही लेके जा रहे हैं। तो मेगा Grand League के पॉइंट ऑफ व्यू से ये दोनों खिलाड़ी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद फाइनली अब हम यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में जो स्पोर्ट खाली इसको, इसको, इसको भरने वाले हैं, तो यहाँ पे आप किसको लेके जा सकते हो, आपके पास ऑप्शन है, आपके पास ऑप्शन है एम स्वेप्सन का, उसके बाद आई नावीद का। तो यहाँ पे हम आई नावीद को ही कंसिडर करेंगे, आई नावीद को, ठीक है, जो यहाँ सिडनी सिक्सर के बॉलिंग सेक्शन में आपको खेलता हुआ दिख जाएगा। पिछले मैच में चार ओवर करते हुए एक विकेट लिया, ठीक है ना, तो आपके लिए मस्ट है पिक रहने वाला है। तो ये कुछ ऐसा आप लेके जा सकते हो। ये बेसिक टीम मैंने तैयार कर दिया, आप इसको Grand League में ट्राई कर सकते हो। Small League वालों गौर से समझना, ठीक है ना, बारीकी से समझना। Small League के लिए फाइनली बताने जा रहा हूँ, जो लोग Head to Head या थ्री मेंबर फोर मेंबर या पचास मेंबर तक खेलते हैं उनके लिए फाइनली मैं बताने जा रहा हूं। तो यहां पे आपको क्या करना है, जे फिलिप के साथ आप इस बिलिंग को लेके जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद सी मुंडो यहां पे हो गया, यहां पे जे सिल्क हो गया, उसके बाद यहां पे जे वाइन्स हो गया, ठीक है ना। उसके बाद यहां पर एम नेसर, उसके बाद एच केयर। एक चीज़ और आप कर सकते हो, यहाँ बॉलिंग सेक्शन से उठा करके यहाँ तीन मतलब आ, मतलब स्पोर्ट दे सकते हो ऑलराउंडर सेक्शन में, और तीन स्पोर्ट रख करके यहाँ पे एक चीज़ क्या कर सकते हो आप, जे बेजली को लेके जा सकते हो, जो Brisbane Heat के प्लेइंग में ऑलराउंडर सेक्शन में खेलता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप एक ऐड भी कर सकते हो, यहाँ पे तीन बॉलर के साथ जा सकते हो, ठीक है ना, ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एम कोनेमन की जगह आप एम स्टैक्टी को लेके जाना, एम स्टैक्टी, ठीक है ना, यहाँ पे आपको एम स्टैक्टी खेलता हुआ दिख जाएगा नौवें नंबर पे Brisbane Heat के प्लेइंग में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आई नाविद की जगह जे बर्ड को लेके जाना, जे बर्ड सिडनी सिक्सर के प्लेयर में दसवें नंबर पर खेलता हुआ दिख जाएगा बॉलिंग सेक्शन में, तो यहाँ पे जे बर्ड को लेके जाना। उसके बाद यहाँ पे सी जॉर्डन को लेके जाना, उसके बाद यहाँ पे बी ड्वार्सिस को लेके जाना। अगर तीन स्पोर्ट है तो यहाँ पे बी ड्वार्सन को ड्रॉप भी कर सकते हो आप, ये तीन लेके जाओगे और यहाँ पर आप फाइनली जे बेजली को लेके जाओगे। तो ये कुछ ऐसा आप लेके जा सकते हो जो लोग head to head three member four member खेलते हैं, ठीक है ना। अब दोस्तों हम फाइनली बताने वाले हैं कि Grand League में कैसे आप कॉम्बिनेशन लगाओगे, तो बिल्कुल बारीकी से समझना Grand League के लिए, ठीक है ना। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, यहाँ पे जे फिलिप को फिक्स कर देना, उसके बाद जे परिजन की जगह आप इस बिलिंग का ऑप्शन है आपके पास, उसको भी लेके जा सकते हो कुछ टीमों पे, ठीक है ना। सी मुंडो को यहाँ पे फिक्स करके जाना। यहाँ पर आप क्या करोगे, जे सिल्क की जगह आपके पास ऑप्शन है एम हेनरी क्यूज का, एम हेनरी क्यूज का जो चौथे नंबर पे खेलता हुआ दिख जाएगा सिडनी सिक्सर के प्लेइंग में, तो ये ऑप्शन है आपके पास। यहाँ पे जे वाइन्स को हमने कंसिडर किया हुआ है, तो इसकी मतलब इसको फिक्स करके जाना, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे एम नेसर को लेके जाना, एच केयर को लेके जाना, यहाँ पे कुछ बदलाव नहीं करना। एक चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आप कर सकते हो, एम नेसर की जगह जे बेजली को लेके जा सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद एम कोहने मन को लेके यहाँ पे जाना है। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन क्या है, एम स्टैक्टी का, एम स्टैक्टी का ऑप्शन है, आप लेके जा सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद आई नावीद की जगह आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आई नावीद की जगह जे बर्ड को भी आप ट्राई करना, जे बर्ड को, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे सी जॉर्डन को फिक्स कर देना, सी जॉर्डन को फिक्स कर देना, यहाँ पे बी डॉर्सिस को लेके जाना। और एक चीज़ और बता देता हूँ, यहाँ से एक स्पॉट उठा करके यहाँ पे ज़रूर से ट्राई करना आप, ठीक है ना। यहाँ पे जे बेजली को लेके जाना, जे बेजली को यहाँ पे क्या करना, सी जॉर्डन और बी डॉरिस को मतलब ये आपस में जो है ना डिफरेंशियल कर देना, किसी टीम पे इसको लेके जाना, किसी टीम पे उसको, ऐसे कर लेना, ठीक है ना। तो ये जीएल के लिए मैंने कॉम्बिनेशन बता दिया कि फाइनली आप कैसे कॉम्बिनेशन लगा सकते हो। जो लोग 10 टीम बनाते हैं या 15 टीम बनाते हैं या 20 टीम बनाते हैं, उनके लिए बहुत ही आसान मैं कर दिया हूँ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये सारी चीज़ें बड़े आसानी से आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं फाइनली ट्रम्प कार्ड प्लेयर बताने जा रहा हूँ। ट्रम्प कार्ड प्लेयर गौर से समझना, ट्रम्प कार्ड प्लेयर बताने जा रहा हूँ। तो ट्रम्प कार्ड प्लेयर आपके लिए कौन कौन हो सकता है? एक तो J Silk trump card player आपके लिए साबित हो सकता है, यहाँ पे J Patterson trump card player आपके लिए साबित हो सकता है। उसके बाद बी ड्वार्सिस आपके लिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर साबित हो सकता है। तो ये कुछ खिलाड़ी थे जो ट्रम्प कार्ड प्लेयर करके मैच में साबित हो सकते हैं, वो मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों फाइनली मैं बताने जा रहा हूँ कि सीबीसी का राइट कंटेंडर कौन हो सकता है। उससे पहले गिववे का सवाल पूछ लेता हूं। गिववे का सवाल बड़ा ही आसान है, जैसा मैं हर वीडियो में पूछता हूं। मैं चाहता हूं कि विनर बने और फाइनली मैं सबको अमाउंट भी पे करता हूं, ठीक है ना, मैं पेमेंट देता हूं, आप देख सकते हो, आप टेलीग्राम पे जा करके मैं डेली देता हूं, ठीक है। तो गिववे का सवाल है, Brisbane Heat के बॉलिंग सेक्शन में कौन ऐसा बॉलर है जो सबसे ज़्यादा विकेट्स लेने वाला है, ठीक है ना। उसके बाद सिडनी सिक्सर के प्लेइंग में कौन ऐसा बॉलर है जो सबसे ज़्यादा विकेट्स लेने वाले हैं। इन दोनों सवालों के जवाब आपको एक ही कमेंट में देना है, एडिटेड बिल्कुल भी नहीं चलेगा। मैच स्टार्ट होने से पहले दोनों सवालों के जवाब देने हैं, ठीक है। और प्राइज लेने के लिए तीन शर्तों से गुजरना होगा। पहली शर्त है इस वीडियो को लाइक करना जरूरी है, दूसरी शर्त है हमारे YouTube channel India fantasy world को सब्सक्राइब करना जरूरी है, और तीसरी शर्त है हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करना जरूरी है। ये सारी चीज़ें आपको करना जरूरी है, तभी फाइनली आप प्राइज ले पाएंगे, अदरवाइज कोई चारा नहीं है। तो अगर आप विनर बनना चाहते हैं तो जाओ फटाफट से कॉमेंट सेक्शन में अपना जवाब दो, ठीक है ना। ओके दोस्तों, चलो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं सीबीसी का राइट कंटेनर। तो यहाँ पे आ, जे फिलिप आपके लिए एक सीबीसी का कंटेनर हो सकता है। यहाँ पे सी मुंडो को भी आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद उसके बाद यहाँ पे एम नेसर को ट्राई करना, एच केयर को ट्राई करना, अलग अलग टीम पे, ठीक है ना। ये जे बेजली को रखो, उसमें ट्राई करो जे बेजली को, ठीक है ना। एम स्टैक्टी को भी ट्राई करना, अगर ज़्यादा रिस्क टेकर हो तो एम स्टैक्टी को जिसमें रखो ना उसमें ट्राई करो। तो ये कुछ सीबीसी के पॉसिबल कंटेनर थे जो मैंने आपको बता दिया। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। दोस्तों अब मैं बल्लेबाजी एप्लीकेशन की टीम में आपको देने जा रहा हूँ, ठीक है ना। तो Grand League के लिए ये Grand League की टीम है, ठीक है ना। तो ये अभी के लिए फाइनल टीम है। उसके बाद ये Small League की टीम है जो अभी के लिए फाइनल टीम है, लेकिन लेकिन मैच स्टार्ट होने से पहले, टॉस होने के बाद ये बदल भी सकते हैं, ये टीम बदल भी सकती है, चूँकि पिच बिहेवियर बदल सकता है, उसके बाद खिलाड़ी भी चेंज हो सकते हैं। इसलिए ओरिजिनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, तो टेलीग्राम को पक्का से ज्वाइन कर लो। तो दोस्तों चलते चलाते एक वीडियो पे लाइक करके ज़रूर से जाना, कमेंट में अपना सुझाव ज़रूर से देना, वीडियो आपके लिए कैसी रही, अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना ताकि सब लोग इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.